नमस्कार दोस्तों, मैं Durgeshwar Kaiwart आपका स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube चैनल में। हम पढ़ रहे हैं पाश्चात्य दर्शन का सीरीज। इसी के तहत आज हम जानेंगे एफ एच ब्रेडले का प्रत्ययवाद क्या है। इसको जानने से पहले जो पिछला वीडियो मैंने डाला है हेगल का निरपेक्ष प्रत्ययवाद, उसको एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि उसी का यह अगला है, अगला स्टेप है आपका ब्रेडले का प्रत्ययवाद। कभी-कभी ब्रेडले को इसलिए नव हेगलवादी दार्शनिक भी कहा दिया जाता है। ठीक है, तो निरपेक्ष प्रत्ययवाद क्या होता है? तो निरपेक्ष और प्रत्ययवाद से मिलकर बना है। निरपेक्ष का मतलब होता है कि जो अपनी सत्ता के लिए किसी अन्य पर निर्भर ना करे, उसको बोलते हैं निरपेक्ष। और प्रत्ययवाद का मतलब होता है कि अंतिम सत्ता भौतिक तत्व की नहीं होती, बल्कि कि-, किसकी होती है? आइडिया की होती है, प्रत्यय की होती है, वह है प्रत्ययवाद। तो यहाँ पर बोला गया है कि केवल एक प्रत्यय की सत्ता है जो पूर्णतया निरपेक्ष है, यह हेगेल भी कहते हैं। लेकिन दोनों के जो दर्शन है उसमें विभिन्नता है। क्या विभिन्नता है आपको समझ में आ जाएगा आगे चलकर। ठीक है, यहाँ पर हम ब्रेडले का प्रत्ययवाद को देखते हैं कि ब्रेडले भी क्या है, निरपेक्ष प्रत्यय, अर्थात केवल एक प्रत्यय की सत्ता को मानते हैं जो पूर्णतया निरपेक्ष हैं, जो व्याघात रहित हैं, जो विसंगति से रहित है, जो विरोधों से रहित है, वह क्या है, निरपेक्ष प्रत्यय है। सिर्फ और सिर्फ एक सत्ता है, जो किसकी, निरपेक्ष प्रत्यय की। ब्रेडले कहते हैं कि पदार्थ, गति, देश और काल, कार्य कारण, ईश्वर, आत्मा आदि को व्याघातपूर्ण माना। क्यों? क्योंकि वह विरोध से ग्रथि-, ग्रसित है, उसमें विसंगतियां हैं, इसलिए ये सब जो है क्या है, आभास एवं प्रतीति मात्र हैं, सत नहीं है। आभास, आपको ये जो वर्ड है बार बार मिलेगा, आभास क्या होता है और सत क्या होता है। इसलिए मैंने बोला आपको हेगल का प्रत्ययवाद पढ़ना जरूरी है। ठीक है, देखिए सत क्या है, एकमात्र एक ही प्रत्यय की सत्ता है, वही सत है। और जो सत है इसी के अवयव हैं ये संसार, ये जगत, किसके अवयव हैं, निरपेक्ष प्रत्यय के। जैसे शंकराचार्य ने क्या कहा था, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या। सेम टू सेम कॉन्सेप्ट आप यहाँ लगा सकते हो कि निरपेक्ष प्रत्यय ही एकमात्र सत है, बाकी संसार में जितने भी वस्तुएं हैं, जितने भी चेतन या अचेतन हैं, सब क्या हैं, आभास हैं।
इसके द्वारा आप इस दर्शन को समझ सकते हो। हालांकि आपको कंपेयर नहीं करना है ब्रह्म, इस शंकराचार्य के ब्रह्म में और इसमें, लेकिन समझने के लिए कि निरपेक्ष प्रत्यय की ही एकमात्र सत्य है, जैसे शंकराचार्य का ब्रह्म था, और ये संसार में जितने भी वस्तुएं हैं सब उसके आभास हैं। हमें आभास रूप में वह हम जान पाते हैं, वास्तविक रूप में हम किसी को नहीं जान पाते, क्योंकि वास्तविक रूप क्या है, निरपेक्ष सत्य की है। हम उसकी विशेषताओं को समझ सकते हैं, उसके एक अंश को जान सकते हैं, पूर्णतया रूप से नहीं जान सकते। अब देखते हैं कि निरपेक्ष सत्य है क्या, उसका स्वरूप कैसा है, उसको जानने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं उसको बताता हूँ कि सत्य का स्वरूप कैसा है ब्रेडले के अनुसार। ब्रेडले कहते हैं कि सत्य वही है जिसका व्याघात संभव नहीं है। ब्रेडले कहते हैं कि आभास के स्वरूप में विसंगतियाँ होती हैं जिसके फलस्वरूप उनका व्याघात हो पाता है। सत्य में अंतर्निहित कोई विसंगतियाँ नहीं होती, सत्य पूर्णतया आत्मसंगत है। अभी आपको बताया था कि आभास में क्या होता है, विरोध होता है। जैसे यदि मैं यहाँ आपको कहूँ एक जल है, जल में क्या है, एक छड़ी है, हमें ये छड़ी तिरछा दिखाई देता है देखने पे, यानी तिरछा हमें आभास होता है। क्या वह एक्चुअली में तिरछा है? नहीं रहता है, वह सीधा रहता है। तो आभास, आभास मतलब भ्रम होता है वहाँ पर हमें कि वह तिरछा दिखाई देता है, एक्चुअल में वह नहीं रहता जैसा हम उसको देखते हैं। उसी प्रकार ब्रेडले कहते हैं संसार की जितनी भी वस्तुएं हैं सब आभास स्वरूप में रहते हैं, एक्चुअल में वह वैसा नहीं है। ये संसार में जितने वस्तुएं हैं वह आभास है, और ये सब किसके अंग हैं? यह इस सत्य के ही तो अवयव हैं। संसार में जितने भी वस्तुएं हैं, यह जितने भी वस्तुएं हैं इस निरपेक्ष प्रत्यय की ही क्या है, अवयव हैं। लेकिन ये सब अवयव जो है हमें आभास रूप में दिखाई देता है। अब देखिए सत और आभास में क्या संबंध है। ये जो सत है और ये जो हमें आभास रूप में दिखाई देता है, इन दोनों में संबंध क्या है? तो संबंध मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हेगेल ने कहा था कि संसार की जितनी वस्तुएं हैं इस निरपेक्ष प्रत्यय के अवयव हैं, उसी प्रकार ये भी कहते हैं कि संसार की सभी क्या हैं, आभास हैं। ये आभास सत में ही हैं, सत ही आभास के रूप में हमें दिखाई देते हैं। क्योंकि ये सब अवयव जो है सत ही तो हैं, सत के अवयव है मतलब क्या है, सत हैं, लेकिन हमें यह सत रूप में दिखाई नहीं देता, आभास के रूप में दिखाई देता है, इसलिए हमें इसमें विसंगतियां दिखाई देती हैं। लेकिन जब ये आभास जो है पूर्णतः इस सत में मिल जाते हैं तो सारी विसंगतियां, सारे विरोध, सारे व्याघात खत्म हो जाते हैं।
तो आभास और सत में यही संबंध है। तो देखिए आभास सत में किस प्रकार रहते हैं, जो आभास है सत में किस प्रकार रहते हैं, आपको बताया कि निरपेक्ष सत ही एकमात्र पूर्णतया सत है और ये आभास जो है इसमें विरोध होता है, लेकिन जब ये सभी आभास इस सत में, में मिल जाते हैं तो सारे विरोध खत्म हो जाते हैं। सत आभासों को समेटे हुए पूर्णतया आत्मसंगत है। सत में पूर्ण आंतरिक सामंजस्य है, अर्थात सभी प्रकार के जो सामंजस्य है वो किसमें है, सत में है। जैसे देख लीजिए आपको एग्जाम्पल के थ्रू, एक मेज है, ठीक है, मेज को यदि मैं विभिन्न कोणों से इसका चित्र लूं तो इसका चित्र अलग-अलग दिखाई देगा। यदि मैं ऊपर से देखूं तो एक आपको प्लेट टाइप का दिखे, फ्लैट दिखेगा, इधर से देखूं तब दूसरा दिखाएगा, इस एंगल से देखूं तो दूसरा चित्र दिखाई देगा। लेकिन सभी चित्रों को यदि मैं मिला दूं तो आपको एक मेज मिलेगा। उसी प्रकार ये बोल रहे हैं कि जो सभी आभास हैं ये सत में मिलकर जो है पूर्ण सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं। ठीक है, अब देख लीजिए और क्या विशेषता है सत की। सत विभक्त नहीं है यद्यपि उसका विभाजन होता है। ये जो सत है यह विभक्त नहीं है, reality is divisible but not divided. ठीक है, कि सत पूर्णतः अविभाज्य और आत्मसंगत है। वो तो हम क्या है, हम व्यवहारिक प्रयोजन की सिद्धि के लिए हम अपनी सुविधा अनुसार जो है सत को विभाजन कर लेते हैं। हम अपनी व्यवहारिक दृष्टि से उसको विभाजन कर लेते हैं कि हम मान लेते हैं कि यही सत है, लेकिन एक्चुअली वह, वह सत नहीं रहता। व्यवहारिक प्रयोजन के लिए हम उसको मान लेते हैं, लेकिन सत तो सिर्फ एक ही है। ठीक, सत एक है, एक इकाई है। नेक्स्ट पॉइंट है, यह पूर्णतः आत्मसंगत इकाई है क्योंकि इसके अंतर्गत किसी भी प्रकार की असंगति अथवा विरोध नहीं है। जैसे आपको बताया, सत्य में मिलकर कोई भी प्रकार का विरोध खत्म हो जाता है, व्याघात खत्म हो जाता है। सत्य को व्यष्टि कहा गया है, क्यों? क्योंकि परम सत्य मूर्त सामान्य है। यह जो सत्य है सीमा और व्यक्तित्व घेरो, जो सीमा है, सीमा से परे है ये सत्य। अब देखिए सत्य की अनुभूति, यहाँ पर हीगेल और इसमें भिन्नता आता है कि हीगेल कहते हैं हम बुद्धि के द्वारा हम सत्य को जान सकते हैं, लेकिन एक ब्रेडले कहते हैं कि सामान्य विश्व दृष्टि को समझने के लिए सिर्फ बुद्धि की अनिवार्यता नहीं है, इसके लिए हमें और क्या चाहिए, अनुभूति के द्वारा। तो तीन स्तर बताएं इसमें, तत्कालिक अनुभूति, वैचारिक अनुभूति और एक और है। ठीक है, तात्कालिक अनुभूति क्या है, देखिए सत्य एक इकाई के रूप में उपस्थित होता है, प्रदत्त होता है। ठीक है, कि जब जैसे सत्य जो है अनुभूति का एक प्रवाह मात्र है, ठीक है, कि तत्कालिक अनुभूति में क्या होता है, अनुभूति में किसी भी प्रकार का विकृति नहीं होता, इसमें सत्य की हमें झांकी मिलती है। जैसे मान लीजिए ये जो है सत्य है, सत्य एक प्रवाह के रूप में है। अब हम इस सत्य की प्रवाह को देखते हैं, देख रहे हैं हम, ठीक है, देखते हैं तो क्या हो रहा है, एक क्षण के लिए हम उसको जान पाते हैं कि ये सत्य है, लेकिन उसकी संपूर्णता को क्या जान सकते हैं? नहीं जान सकते। एक क्षण के लिए, एक समय के लिए, एक पॉइंट के लिए हम उसके कुछ अंश को ही जान पाते हैं, पूर्णता को नहीं जान पाते। और जब उसी क्षण से, ये जो क्षण है, इसी क्षण में हम सत्य का हमें प्रकाश मिलता है और ये जो सत्य का जो प्रकाश है फिर हमारे विचार में जाते हैं, ठीक है। तो सत्य एक इकाई के रूप में उपस्थित होता है, ठीक है। अब देख लीजिए वैचारिक स्तर पर क्या होगा, वैचारिक स्तर पर क्या होगा, ये जो तत्कालिक अनुभूति है या प्रदत्त, ठीक है, ये जो तत्कालिक अनुभूति हुआ एक क्षण में, वह आपके विचार में जाएगा, आपके माइंड में जाएगा। अब विचार जो है, विचार में बुद्धि के जो विकल्प हैं वो जो कोटियाँ के द्वारा उस प्रदत्त रूप को समझने की चेष्टा करता है हमारा दिमाग, हमारा बुद्धि जो है उस सत्य को समझने की कोशिश करता है और अपने अपने अनुसार उसको समझते हैं, लेकिन एक्चुअली में हम नहीं समझ पाते, उस वह हमारा आभास होता है कि हम समझ गए हैं। तो यहाँ पर विचार में हमें क्या मिलता है, आभास मिलता है। और तीसरा स्टेप में क्या हो, मिल, पता चलता है, तीसरा स्टेप है कि हम आभास है यह जान पाते हैं कि हम, हमारा जो ज्ञान है वह तो आभास है, वास्तविक नहीं है। तब हम अगला स्टेप में अग्रसर होते हैं। तीसरा स्टेप में कि सत्य के अभाव, अभाज अविभाज्य रूप को समझने के लिए एक सोपान बन जाता है। जैसे एक धारा है, धारा में हम एक पॉइंट को समझ पाते हैं कि जो ज्ञान यहाँ पर हुआ है वह तो एक आभास है, और इसके द्वारा हम इस सत्य को जानने की कोशिश करते हैं और इसी से संभवतः एक विशिष्ट अनुभूति, अंतर्दृष्टि निरपेक्ष सत्य के स्वरूप का अवबोध दे सकती है। इसी के द्वारा हम जान सकते हैं कि निरपेक्ष सत्य क्या है, लेकिन पूर्णतः रूप से हम नहीं जान सकते। ये अभी करते हैं। अब देखिए, अनुभूति के प्रवाह की संपूर्णता है निरपेक्ष है। ये जो अनुभूति का प्रवाह हो रहा है, इसकी जो संपूर्णता है यही क्या है, सत्य है। ब्रेडले ने सत्य को अनुभूति कहा है, जो अस्तित्व के हर पहलू, इसमें जो अनुभूति कहा है ब्रेडले ने, इसमें अस्तित्व के हर पहलू, विचार, भावना, संकल्प, क्रियात्मकता आदि सभी को समाविष्ट करते हैं। हीगल ने कहा था कि बुद्धि सिर्फ, हीगल का जो दर्शन है उसमें जो निरपेक्ष सत्य है उसमें सिर्फ बुद्धि को संतुष्ट कर पाता है, लेकिन यह कहता है कि ये जो निरपेक्ष सत्य है हमारा, वह अस्तित्व के हर पहलू को समाविष्ट कर, चाहे वो वैचारिक हो, चाहे भावना हो, संकल्प हो, क्रियात्मक हो आदि सभी को समाविष्ट करते हैं।
ठीक है, आपको बता ही दिया था, ये जो सत्य है सभी विसंगतियों से परे है। सत्य अनुभूति का शुद्ध एवं पूर्ण रूप है। सत्य परम शुभ परम आनंद रूप है। क्यों? क्योंकि सत्य मूल्यों, भावनाओं, क्रियात्मक सभी का क्या है, अंतिम आधार है इन सभी का। ठीक है, ब्रेडले सत्य को ईश्वर नहीं मानते। ईश्वर क्यों नहीं मानते ब्रेडले सत्य को? तो इसमें क्या होता है देखिए, ईश्वर मानने में ईश्वर भाव धार्मिक चेतना को संतुष्ट करता है बस, उसमें भक्त और भगवान का द्वैत आ जाता है। भक्त एक पृथक सत्ता बन जाता है जो ईश्वर के प्रति श्रद्धा एवं आस्था की भावना रखता है। इस अर्थ में ईश्वर क्या हो, सीमित हो जाता है। तो ब्रेडले कहते हैं जो ईश्वर है वह भी क्या है, आभास है। ईश्वर आभास है जो सिर्फ हमारी धार्मिक भावनाओं को संतुष्टि करता है, जबकि सत्य क्या है, सत्य धार्मिक अधार्मिक सभी चीजों को समाहित किए हुए हैं। तो ईश्वर सिर्फ एक आभास है, आत्मा भी क्या है, आभास है। ये सब आभास हैं, वास्तविक नहीं है। सत्य में मात्रा भेद नहीं है, किंतु आभास में सत संबंधी मात्रा भेद है। सत्य में मात्रा भेद नहीं होता, लेकिन जो आभास है उसमें सत संबंधी मात्रा भेद है। ब्रेडले कहते हैं कि जो मानव स्तर पर आभासों में अधिक सत कम सत की बात की जा सकती है। जैसे किसी चीज़ का हमें आभास हुआ जिसमें आंतरिक सामंजस्य अधिक है, जिसमें विरोध कम है, जिसमें असंगतियाँ कम है, उसको हम अधिक सत मानेंगे। और जिस चीज़ में विरोध ज़्यादा है, व्याघात ज़्यादा है, उसको कम सत मानेंगे। तो आई होप आपको ये सत्य का स्वरूप समझ में आ गया होगा कि सत्य एक है, उसमें किसी भी प्रकार का व्याघात नहीं है। सत्य में सभी विसंगतियां क्या हो जाती हैं, दूर हो जाती हैं। सत्य सभी को क्या है, समेटे हुए है। तो इस प्रकार आप बोल सकते हो यहाँ पर कि सत्य अव्याघातपूर्ण, विरोध रहित, विसंगति रहित है। सत्य आभासों को समेटे हुए पूर्णतः आत्मसंगत है। आभास जब सत्य में है तो अपनी सारी विसंगतियां तथा विरोध को समाप्त कर देता है। उनका विरोध आभास के स्तर पर है, सत्य के स्तर पर कोई विरोध नहीं होता। ठीक, और यहाँ पर आपको समझाया हूँ कि निरपेक्ष सत्य का ज्ञान कैसे होगा, अनुभव के द्वारा। इसके विवेचन में केवल बुद्धि की भूमिका स्वीकार नहीं की जा सकती। बुद्धि के अलावा आपको बताया संकल्प, भावना, इन सबको स्वीकार करते हैं। यहाँ संकल्प, भावना, विचार सब मिलकर जो है सत्य में एक हो जाते हैं, इसलिए इसको निमग्नता की स्थिति कहते हैं, क्योंकि सभी जो जितने भी अस्तित्व हैं सबको स्वीकार करता है, चाहे भावना हो, चाहे संकल्प हो, चाहे विचार हो, चाहे बौद्धिक हो। ठीक है, और निरपेक्ष सत्ता की पूर्ण प्रत्यानुभूति जीव, पूर्ण प्रत्यक्षानुभूति यानी जीवों को के लिए संभव नहीं है। हम केवल उसकी विशेषताओं को जान सकते हैं, जो निरपेक्ष सत्ता है उसकी विशेषताओं को जान सकते हैं। और उसकी विशेषता क्या है अभी आपको बताया इतने सारे पॉइंट कि निरपेक्ष सत्ता एक है, वही एकमात्र सत्य है, वह विभाज्य नहीं है। ठीक है, ये संसार की जितनी हैं सत्ता में वो सब उसी के अवयव हैं। ये सब अवयव हमें आभास रूप में दिखाई देते हैं, जबकि वो सत्य के अंश ही हैं। ठीक, तो यही है आपका ब्रेडले का प्रत्ययवाद। आई होप आपको समझ में आया होगा, कोशिश किया है समझाने का, ठीक है, समझ गए होंगे। तो हमारे फैमिली का सदस्य बनने के लिए प्लीज़ वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत मेहनत लगता है बनाने में, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। Thank you very much, thanks for listening, धन्यवाद।